हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to our channel Nisha's cooking and vlogs. उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी अंदाज़ा लगा ही चुके होंगे कि आज हम बनाने जा रहे हैं meethi tikiyan. इन्हें kunde की भी टिकियाँ कहते हैं और इसे बेमौसम बनाने का रीज़न ये है कि मेरे भाई को meethi tikiyan बहुत पसंद है। उसे खाने के बाद कुछ भी मीठे खाने की क्रेविंग रहती है। मैंने कहा अगर बना ही रही हूँ तो क्यों ना आप सभी के साथ रेसिपी share करूँ। आपको पता है ना कि मुझे हर रेसिपी share करना आप सभी के साथ बहुत ज़्यादा पसंद है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर चीनी को पाउडर फॉर्म में मिक्सर जार से ही पीस लिया है। मैंने मार्केट से पिसी हुई चीनी नहीं मंगाई क्योंकि उसमें मिठास थोड़ी कम होती है। और यहाँ पर लगभग दो नारियल जिन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और लगभग दो टेबलस्पून छोटी हरी इलायची ले ली है। उसे इस तरीके से मैंने दरदरा करके मिक्सर जार से पीस लिया है। अब एक बड़ा बर्तन ले लेना है, उसमें डाल दिया मैंने लगभग तीन किलो मैदा, बड़े बर्तन में डाल लिया है। अब मैंने एक किलो मैदे पर तीन ग्लास चीनी ली है, इस हिसाब से मिठास रखी है। और तीन किलो मैदे में मैंने लगभग नौ ग्लास चीनी हो गई है जिसे डाल लिया है मैदे के ऊपर। और जो अब मेरी पिसी हुई नारियल और इलायची है उसे भी डाल लेना है। और उसमें मैंने डाल दिया लगभग ढाई सौ ग्राम सूजी, वरना टूटने लग जाएगी अगर ज़्यादा क्वांटिटी में हो गई। अब उसमें डाल दिया है लगभग ढाई सौ ग्राम घी, या आप रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मैंने डाल दिया लगभग यहाँ पर आधा किलो दूध। सबसे पहले मैंने आधे किलो दूध डाला है। उसके बाद आपको इन्हें हाथों की मदद से अच्छे तरीके से मिक्स करना है इस तरीके से। फिर दोनों हाथों की मदद से कुछ इस तरीके से आपको इसके जो लम्ब्स हैं उसे ऐसे हटाना है। आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं दोनों हाथों का इस्तेमाल कर रही हूँ। और आपको थोड़ा थोड़ा दूध डालकर अपने आटे को अच्छे तरीके से गूंद लेना है। आप चाहें तो, तो थोड़ा पानी, थोड़ा और दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर केवल दूध का इस्तेमाल किया है। और इस तरीके से अपने आटे को गूंद लेना है। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से दोनों हाथों मदद दोनों हाथों की मदद से आटे को गूंद रही हूँ। और जो हमारा आटा है वो अच्छे से चिकना हो चुका है। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये अच्छे से गूंद चुका है। तो अब मैं इसे कर लेती हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड। मैंने आप देख सकते हैं कि किस तरीके से छोटे छोटे टुकड़े काट लिए हैं और उसकी बड़ी बड़ी सी लोई बना ली है।
अब मैं इसे किचन के प्लेटफॉर्म पर ही बेल लेती हूँ बेलन की मदद से। बहुत ज़्यादा पतली भी आपको टिकिया नहीं करना है, वो क्रिस्पी भी हो जाती है बहुत ज़्यादा और टूट भी जाती हैं जल्दी, और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं करनी है, उससे जो हमारी टिकियाँ हैं वो देखने में उतनी अच्छी नहीं लगती। तो हमें मीडियम थिकनेस रखनी है, कुछ इस तरीके से। आप देख सकते हैं मेरी थिकनेस किस हिसाब से रही है, तो इस हिसाब से ही आपको भी रखनी है। इससे जो आपकी टिकियाँ हैं बहुत ही ना पतली होती है ना मोटी होती, बहुत ही सही साइज़ रहता है थिकनेस का। तो यहाँ मैंने तेल रख दिया है, मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। इन्हें फ्राई करने का आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मेरे घर में घी थोड़ा कम ही प्रेफर किया जाता है तो मैं रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब धीरे धीरे कर में करके आपको कढ़ाई में टिक्कियों को डाल देना है और इन्हें इसी तरीके से गोल्डन फ्राई कर लेना है और मीडियम फ्लेम का ही इस्तेमाल करना है ताकि जो आपकी टिक्कियाँ हैं अंदर से कच्ची ना रहे और ऊपर से थोड़ी सी ओवर फ्राई ना दिखे। इसी तरीके से आपको उन्हें गोल्डन फ्राई कर लेना है बारी बारी करके। आप देख सकते हैं मेरी टिक्कियाँ अभी भी काफ़ी बाकी रह गई हैं, उन्हें बारी बारी करके मैं फ्राई कर लेती हूँ। और इसी तरीके से आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मेरी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की ये मीठी टिक्कियों की रेसिपी, kunde की टिक्कियों की रेसिपी आप सभी को पसंद आई है। अगर मेरी ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें and don't forget to hit bell icon. मेरी वीडियोस को लाइक करें एंड share करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों।